नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि हिमाचल प्रदेश में आज एक दिन में अभी तक जो है नौ नए कोरोना पॉजिटिव मामले आए हैं। तो कहाँ कहाँ के ये पॉजिटिव मामले आए हैं, इसकी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बन रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को जो है शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आप कि चार साल की बच्ची समेत हिमाचल प्रदेश में नौ नए कोरोना पॉजिटिव मामले आज सतारह अगस्त 2020 को आए हैं। तो हिमाचल प्रदेश में सोमवार को जो है नौ नए कोरोना मामले जो हैं आए हैं। चंबा तीन और सोलन में छः नए पॉजिटिव मामले जो हैं आए हैं। चंबा जिले में धड़ोग की चार साल की बच्ची और समोट के इकतालीस वर्षीय व्यक्ति की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। जिले में सक्रिय मामलों की संख्या सत्तानवे सतानवे हो गई है और एक सौ सतानवे मरीज जो है ठीक हो गए हैं। सोलन जिले के नालागढ़ से दो और परवाणु से तीन नए मामले आए हैं। जिले में संक्रमितों का कुल आंकड़ा जो है नौ सौ छियानवे पहुंच गया है और एक्टिव पॉजिटिव केस तीन सौ इक्यासी हैं। प्रदेश में संक्रमितों का कुल आंकड़ा जो है वो चार हज़ार एक सौ पैंसठ पहुँच गया है, जिसमें एक हज़ार तीन सौ छियासी सक्रिय मामले हैं और दो हज़ार सात सौ बीस मरीज जो है ठीक हो गए हैं। कोरोना से अठारह की मौत हो चुकी है, चालीस मरीज जो है राज्य के बाहर चले गए हैं। तो दोस्तों, ये थी अभी की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। नौ नए मामले आए हैं, जिसमें छः सोलन के और तीन जो है वो चंबा के आए हैं। तो दोस्तों, ये थी ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।